दोस्तों, उत्तर प्रदेश में सड़कों पर गड्ढों का पता लगाने का जिम्मा अब यूपी रोडवेज को सौंप दिया गया है। दिन और रात सड़कों पर बस चलाने वाले यूपी रोडवेज के ड्राइवर ये जिम्मेदारी संभालेंगे। वो अपने रूट पर आने वाले गड्ढों की गिनती कर इसकी रिपोर्ट परिवहन अधिकारियों को सौंपेंगे। परिवहन अधिकारी 25 नवंबर को इस रिपोर्ट को अपने मुख्यालय भेज देंगे। इस पर शासन काम कर 30 नवंबर तक सड़कों को गड्ढा मुक्त कर देगी। उत्तर प्रदेश रोडवेज के कानपुर, नोएडा समेत सभी रीजन के बस ड्राइवरों को अपने रूट पर गड्ढे गिनने की काम को सौंप दिया गया है। ड्राइवर रूट पर आने वाले गड्ढे, उनका पैच वर्क हुआ है या नहीं, ये गड्ढे कब से हैं, इन सभी चीजों को बस ड्राइवर हर दिन रिपोर्ट तैयार कर परिवहन विभाग में सौंपेंगे। परिवहन विभाग हर रूट पर आने वाले ड्राइवरों की रिपोर्ट का आकलन कर 25 नवंबर तक मुख्यालय भेजेगा। इस रिपोर्ट के मिलते ही शासन पाँच दिन के अंदर राज्य की सभी सड़कों को गड्ढा मुक्त कर देगी। प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि किसी भी हाल में 30 नवंबर तक राज्य की सड़कों को गड्ढा मुक्त कराने का संकल्प लिया है। सीएम ने कहा कि लोक निर्माण विभाग से लेकर हाईवे विंग को सड़क पर मिलने वाले गड्ढों पर तेजी से पैच वर्क कराने के आदेश दिए हैं। सीएम ने यह भी कहा कि 30 नवंबर के बाद सीएम ने यह भी साफ कर दिया कि 30 नवंबर के बाद सड़क पर गड्ढे मिलने पर संबंधित विभाग के अधिकारियों पर कार्रवाई होगी। वहीं गड्ढों के छूटने या गलत रिपोर्ट को डबल चेक करने के लिए रोडवेज बस ड्राइवरों को इन्हें गिनने का काम सौंपा गया है, ताकि किसी भी सूरत में राज्य की सड़क गड्ढा मुक्त हो सके। दोस्तों, रोडवेज बस चालकों की माने तो शहर तक तो सब सही है, लेकिन कानपुर से लेकर एटा समेत दूसरी जगहों पर मुख्य सड़कों पर भी बड़े-बड़े गड्ढे हैं। कई सड़कें तो पूरी तरह से गड्ढों में तब्दील हो चुकी है। यूपी सरकार की इस पहल को लेकर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Janta Ki Awaaz.
Janta Ki Awaaz यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं।